हमारे शिक्षा मंत्री को जेल में डालने की तैयारी है। शिक्षा मंत्री को जेल में डालने की तैयारी कैसे हुई, कब हुई? बहाना क्या लिया जा रहा है? शिक्षा और स्वास्थ्य दो ऐसा क्षेत्र है जहां पर केजरीवाल का मॉडल, दिल्ली का मॉडल पूरे दुनिया और पूरे देश में लोकप्रिय हो रहा है। अमेरिका का वो अखबार जो नरेंद्र मोदी जी की सरकार के बारे में छापता है कि कोरोना के दौरान लाखों लोगों की मृत्यु हुई, अमेरिका का वो न्यूयॉर्क टाइम्स अखबार जो मोदी सरकार की असलियत को पूरी दुनिया के सामने रखता है।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज के इस प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत दिल्ली से। दिल्ली में सियासी घमासान छिड़ा हुआ है। जी हाँ, केंद्र और स्टेट दोनों आज लड़ाई लड़ रहे हैं अपने अपने स्तर पर। जी हाँ, क्योंकि सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि दिल्ली में जिस तरह से एक तो शराब नीति और दूसरा ऊपर से न्यूयॉर्क टाइम्स में जो लेख छिपा और देखने को मिला कि दिल्ली के सरकारी स्कूलों की जो तारीफ हुई है न्यूयॉर्क टाइम्स में, ये बीजेपी पचा नहीं पा रही। बीजेपी पचाए भी क्यों ना, बीजेपी पचा भी कैसे पाएगी, क्योंकि यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि मोदी सरकार की तारीफ नहीं हुई है ना, स्कूलों की बात हुई है, क्योंकि स्कूलों से तो दूर दूर तक बीजेपी का कोई नाता नहीं, नहीं है। ये लोग तो हिंदू मुसलमान की राजनीति करते हैं, ये लोग तो समुदायों की राजनीति करते हैं। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि जब दूसरे किसी मुख्यमंत्री की या किसी दूसरे मुख्यमंत्री के किए गए कामों की तारीफ जब विदेशों में हो तो ये केंद्र सरकार कैसे पचा पाएगी। लेकिन इन सब के बीच हम देख रहे हैं कि शराब नीति का मामला बहुत ज़्यादा अब दिल्ली में चलता नजर आ रहा है। जी हाँ, जिस तरह से ये बात निकल कर सामने आई है कि दिल्ली में जो अभी हाल ही में देखने को मिला कि जो शराब बांटी जा रही थी एक के साथ एक फ्री और तमाम तरह की स्कीम, वो केवल दिल्ली सरकार ने कुछ खास लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए किया था। इस तरह का आरोप लगाया गया और ये भी कहा गया कि इन सब में बहुत मोटा पैसा जमा कर लिया दिल्ली सरकार ने। इसको देखते हुए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के यहाँ पर भी छापे मारे गए। दस घंटे से आ, अभी हाल ही में दस घंटे तक छापेमारी हुई। मनीष सिसोदिया के आ, कई जो आ, घर हैं या कई उनकी जो आ, ऑफिस दफ्तर हैं वहाँ पर छापे मारे गए, लेकिन मिला क्या? कुछ नहीं। खाली हाथ गए थे और खाली हाथ ही वापस चली आई है ईडी, एनसीबी, हम देख रहे हैं कि सीबीआई। लेकिन यहाँ पर यह देखा जा रहा है कि क्या वाकई बीजेपी आज जानबूझकर आम आदमी पार्टी को टारगेट कर रही है? क्या जानबूझकर आप नेताओं को परेशान किया जा रहा है? क्या जानबूझकर आप नेताओं के खिलाफ साजिश रची जा रही है? मनीष सिसोदिया के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी होने का तो सवाल ही नहीं बनता है। मनीष सिसोदिया ने कहा मैं तो दिल्ली में मौजूद हूं, बताइए कहां पर आना है, कहां पर पूछताछ के लिए बुला बुला रहे हैं, वहां पर आ जाएंगे। लुकआउट नोटिस जारी करने का मतलब बीजेपी ड्रामा कर रही है। इस तरह से हमने देखा मनीष सिसोदिया के घर पर छापे पड़े, या इस तरह से भाई इतनी सिक्योरिटी लगी थी, जानो कि दिल्ली के वो उप मुख्यमंत्री ना हो, कितने बड़े गैंगस्टर हो, कितने बड़े मतलब कुख्यात वो बदमाश हो, जैसे उनके यहाँ पे छापेमारी की गई। जिस तरह से हमने देखा कि भाई तमाम सिक्योरिटीज़ लगी हुई थी, तमाम तरह से गनमैन लगे हुए थे, जिसका कोई मतलब ही नहीं बनता। मनीष सिसोदिया एक पढ़े लिखे नेता हैं, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, शिक्षा मंत्रालय उनके पास है। भाई इतने पढ़े लिखे नेता और इतने जानकार समझदार नेता, भाई वो तो कहीं भाग के जाएंगे नहीं। लुकआउट नोटिस तो तब जारी होता है जब कोई नेता भागने की कोशिश करता है, लेकिन दिल खोलकर मनीष सिसोदिया ने स्वागत किया था ईडी का। अरविंद केजरीवाल ने कहा था ईडी, एनसीबी जितनी भी सरकारी एजेंसी है उनका हम स्वागत करते हैं, आप आइए बैठिए, जहां भी आपको पूछताछ करनी है पूछताछ कीजिए, जहां भी आपको खोजना खंगालना है करिए, स्वागत है आपका। लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं कि बीजेपी ये बात भी नहीं पचा पा रही, क्योंकि जिस तरह से ये लोग सोच रहे थे कि पश्चिम बंगाल में भाई अर्पिता मुखर्जी की यहाँ से बड़े-बड़े बक्सों में जो पैसा भर भर के ले जाया जा रहा था, या हमने देखा भाई बड़ी मात्रा में ज्वेलरी मिल रही थी, या पार्थ चटर्जी की जो हम देख रहे थे बंगले, कोठी, फार्म हाउस, इसके पेपर मिल रहे थे, ऐसा ही पेपर इन्हें अरविंद केजरीवाल के घर मिलेगा, मनीष सिसोदिया के घर मिलेगा। एक पेपर तक नहीं मिला उनको। वहाँ पर जो है देखने को मिला कि एक भी नोट ऐसा नहीं मिला जो इनलीगल हो। जितने भी टैक्स आए हैं या जितने भी टैक्स सरकार ने वसूल किए हैं, बाकायदा उसका एक खाका तैयार किया गया है, वो भी लीगल तरीके से। इतना इतना टैक्स सरकार के पास आया है, इतना टैक्स इनके पास आया। भाई सीधे तौर पर हम देख रहे हैं बीजेपी आज इसलिए डरी हुई है क्योंकि अरविंद केजरीवाल जो है वो गुजरात चुनाव में अपना मोर्चा खोल चुके हैं। जिस तरह आम आदमी पार्टी ने पंजाब में शानदार जीत हासिल की, उसके बाद इनकी तैयारी अब गुजरात है। गुजरात में जितना डर बीजेपी कांग्रेस से नहीं खा रही है, उतना आम आदमी पार्टी से खा रही है, क्योंकि जो अरविंद केजरीवाल ने मॉडल रखा है गुजरात के अंदर, वो मॉडल जनता को पसंद आ रहा है, जिसमें फ्री बिजली, पानी और तमाम ऐसी चीज़ों की बात हो रही है। एक रिपोर्ट मैं अपने दर्शकों को ज़रूर सुनाऊंगा, वो संजय सिंह का ब-, बयान होगा, जिसमें संजय सिंह खोलकर ये बता रहे हैं कि कैसे आज बीजेपी परेशान हुई है। बीजेपी की हालत भीगी बिल्ली जैसी हो गई है। जिन्होंने सोचा था कि भाई पहाड़ खोदे जाएंगे, जिन्होंने ये सोचा था कि भाई बहुत कुछ निकलेगा, लेकिन खोदा पहाड़ और निकली क्या चुहिया। तो यहाँ पर आज हम जो स्थिति देख रहे हैं वो सीधे तौर पर ये बता रही है कि भाई कुछ मिलने वाला नहीं था और ना पहले भी कुछ मिलना था। दरअसल बीजेपी चाह रही है कि कैसे भी करके आम आदमी पार्टी का विकास रोका जाए, आम आदमी पार्टी को आगे बढ़ने से रोका जाए, क्योंकि कांग्रेस के बदले या कांग्रेस के बाद अब आम आदमी पार्टी है जो विपक्ष में सबसे बड़ी भूमिका अदा कर रही है। मैंने संजय सिंह की बात की थी, चलिए एक रिपोर्ट संजय सिंह की दिखाते हैं।
अमेरिका का न्यूयॉर्क टाइम्स अखबार कल मनीष सिसोदिया की फोटो के साथ दिल्ली के शिक्षा मॉडल की चर्चा करता है। मनीष सिसोदिया के फोटो के साथ दिल्ली के शिक्षा क्रांति की चर्चा करता है, केजरीवाल के मॉडल की चर्चा करता है। इस बात पर पूरे देश को खुश होना चाहिए, पूरा देश इससे खुश है कि आज पूरे दुनिया में मनीष सिसोदिया की चर्चा हो रही है, पूरे दुनिया में उनके शिक्षा क्रांति की चर्चा हो रही है, पूरे दुनिया में केजरीवाल मॉडल की सराहना हो रही है। लेकिन शर्म आती है, हमारे देश के प्रधानमंत्री की सोच इतने छोटे स्तर की सोच है कि दूसरे दिन ही वो मनीष सिसोदिया के घर पे सीबीआई भेज देते हैं। उनको खुश होना चाहिए था कि मनीष सिसोदिया के शिक्षा मॉडल की चर्चा आज पूरी दुनिया में हो रही है, लेकिन वो बौखलाकर दूसरे दिन सीबीआई का छापा डलवा देते हैं। और मसला शराब नीति नहीं है, याद रखिएगा। मकसद शराब नीति की जांच कराना नहीं है, याद रखिएगा। किसी को गलतफहमी हो तो अपने दिमाग से दूर कर लीजिए। मकसद एक ही है, अरविंद केजरीवाल की बढ़ती लोकप्रियता को रोकना। अगर शराब नीति मसला होता, अगर शराब मुद्दा होता, तो सबसे पहली जांच गुजरात के अंदर भारतीय जनता पार्टी के जो नेता नकली शराब बनाते हैं, जहरीली शराब बनाते हैं, सैकड़ों लोगों की जान चली जाती है वो जहरीली शराब बनाकर, तो जांच तो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी। जांच की शुरुआत तो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी। उनके खिलाफ कोई ईडी, कोई सीबीआई, किसी, किसी एजेंसी ने कोई जांच की?
तो इसलिए शराब मुद्दा नहीं है, मुद्दा है अरविंद केजरीवाल की मॉडल को, शिक्षा के, स्वास्थ्य के मॉडल को रोकना, दिल्ली के मॉडल को रोकना। लेकिन मैं मोदी जी आपसे बहुत साफ तौर पे कहना चाहता हूं, अपनी इस छोटी सोच से बाहर आइए, बड़े मन से काम कीजिए। अब केजरीवाल आपसे रुकने वाले नहीं है, दिल्ली का शिक्षा मॉडल आपसे रुकने वाला नहीं है, स्वास्थ्य का मॉडल रुकने वाला नहीं है। पहले भी आपने सैकड़ों प्रयास किए हैं, अब भी कर लीजिए। पहले भी आपने मुख्यमंत्री के दफ्तर पे सीबीआई का छापा मारा है, क्या निकला आज तक? कुछ नहीं निकला। मनीष सिसोदिया पे सीबीआई का छापा मार चुके हैं, क्या निकला? कुछ नहीं निकला। हमारे 40-40 विधायकों को पकड़ के जेल में डाला, कुछ क्या निकला? कुछ नहीं निकला। अब रोज सीबीआई ईडी, सीबीआई ईडी, इन एजेंसियों को, दिल्ली पुलिस, इनको आपने मजाक बना रखा है। कराइए जांच, और हम तो स्वागत करते हैं, आप जांच कराइए जितनी जांच करा सकते हैं। न पहले कुछ निकला ना अब कुछ निकलेगा। आपका चेहरा जरूर पूरे देश के सामने बेनकाब होगा। यह मैं बीजेपी और नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहता हूं।
तो ये रिपोर्ट आपने देखी संजय सिंह की। देखिए, सीधे तौर पर आज हम देख रहे हैं कि जो मौजूदा समय के हालात हैं, जो मौजूदा समय की स्थिति है, वो ये है, विपक्ष डर नहीं रहा है। डरता वो है जिसने गलत किया है। और अरविंद केजरीवाल हों, मनीष सिसोदिया हों या आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेता हों, वो जिस तरह से बात कर रहे हैं, वो जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनके चेहरे पर कोई डर नहीं है, उनके चेहरे पर किसी तरह की शिकन नहीं है, क्योंकि वो सच्चाई की बात कर रहे हैं। और जाहिर सी बात है, जो सच के साथ है उसे भय किस बात का। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बीजेपी इस वक्त केवल और केवल अपने बालों को नोचने का काम कर रही है, क्योंकि सोचा जो था वो तो हो नहीं पाया। बेइज्जती सरकार की बहुत हो रही है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि भाई हाँ, ये बात तो है कि बीजेपी जानबूझकर आम आदमी पार्टी का रास्ता रोकने का काम कर रही है। और आखिरकार कब तक बीजेपी इस तरह के रास्ते रोकने का काम करेगी? और वाकई क्या गुजरात चुनाव बीजेपी के हाथ से निकल रहा है? इसलिए चुनाव से पहले की ये बौखलाहट बीजेपी के पास दिख रही है। और आम आदमी पार्टी अगर गुजरात चुनाव में शानदार परफॉर्मेंस करती है तो समझ लीजिए कि अब बीजेपी को टक्कर देने के लिए आम आदमी पार्टी उतर गई है। और आम आदमी पार्टी से इतनी जल्दी आ, जो है चैलेंज की अगर बात करें या आम आदमी पार्टी को इतनी जल्दी गिराना या उनका रास्ता रोकना, ये बीजेपी के लिए अब आसान नहीं हो रहा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।